आधुनिकता के इस दौर में कृषि के क्षेत्र में लगातार बदलाव दिख रहा है। नित नए प्रयोग किसानों के लिए समृद्धि का द्वार खोलने का भी काम कर रहा है। बिहार के Begusarai में भी अब किसान तकनीक आधारित खेती करने लगे हैं। किसान उन्नत वैरायटी का बीज बाजार से लाकर सालों भर खेती कर अच्छी मुनाफा कमाने के साथ साथ क्षेत्र में अपनी पहचान बना रही हैं। ऐसे में बात बिहार के Begusarai के किसान सुनील कुमार मुन्ना की की जाए तो लॉकडाउन के दौरान इन्हें अत्यधिक लागत लगने के बारे कारण खेती के क्षेत्र से ऊपर उठकर कोई दूसरा व्यवसाय करना चाह रहे थे। इसी दौरान इन्हें एक मंत्री ने हरित खाद के बारे में, green fertilizer के बारे में जानकारी दी। फिर green fertilizer से इन्होंने खेती शुरू की, जिसके बाद इन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। आइए जानते हैं इनसे इनके शुरुआत और पूरी इनके कृषि के क्षेत्र में कदम रखकर अच्छा मुनाफा कमाने की कहानी।
कैसे इसकी शुरुआत हुई, कहाँ से आइडिया आया?
ये आइडिया माननीय मंत्री गिरिराज जी के द्वारा दिया गया कि आप जो पहले खेती करते हैं उससे अलग हटके, जैसे परवल को स्टंपिंग करते थे हम लोग, अब पन्नी में लगवाए, green fertilizer हम लोग से बनवाए, हम लोग डीएपी का उपयोग नहीं करते हैं। माननीय मंत्री जो बताए हैं उस मुताबिक फ्लाईऐश और गोबर को मिलाकर बैक्टीरिया डालकर उसमें 10% पोटास 10% डीएपी देते हैं और वो पूरे डीएपी का काम करता है। और हम लोग हम लोग चार से पाँच बीघा में मात्र सब्जी का करते हैं और आठ से दस लाख रुपया सालाना।
कितने बीघा में सब्जी का उत्पादन? कौन कौन सी कौन कौन सी सब्जी का उत्पादन?
मुख्य तो परवल है, ऐसे कद्दू भी करते हैं। और इसको देखकर पिछले साल बिहार सरकार की ओर से हमें 25 लाख का एफएलडी मिला। उसमें शिमला मिर्च, सीडलेस खीरा, टमाटर ये सब कर रहे हैं।
बाजार मूल्य कितना मिल जाता है?
बाजार मूल्य तो निर्भर करता है मौसम और अथी पर। पिछले साल तो नहीं मिल पाया, उससे पहले साल तो बहुत ज़्यादा मिला, जो कि किस
कितने लोगों को रोजगार उपलब्ध कराए हैं?
अभी तो हम तो परमानेंट सात से आठ लेबर का रोज़गार उपलब्ध कराए हैं।
तो आपने सुना कि इनकी क्या कहानी है और कैसे इनकी तकदीर तकनीक आधारित खेती से बदल गई। Begusarai से local18 के लिए नीरज कुमार।